दिवाली में hanggings तो सभी को चाहिए होते हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दो ब्यूटीफुल DIY hanging जो कि आपके घर में चार चांद लगा देंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आजकल ऐसी मालाएं लोटस बर्ड वाली बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। ये बहुत सुंदर लुक देती है और घर को एक अलग ही रूप दे देती है। Hello friends, 15 days DIY series में ये सेकेंड एपिसोड मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और इसमें हम देखने वाले हैं कि ज़ीरो बजट में हम ये ऐसे लोटस बर्ड घर पे कैसे बनाते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। इसके लिए हमें क्या लगने वाला है, ये देखिए ऐसी फैब्रिक की जो कैरी बैग्स है, बैग्स है, ये हर किसी चीज़ के साथ आजकल आती है। जैसे कि प्लास्टिक बैन हो गया तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। तो ये सारी बैग्स जो है वो हमें, ये बैग जो है वो हमें कलेक्ट कर लेनी है और प्रेफरेबली अगर आप पूरा वाइट बैग का यूज़ करेंगे तो वो और भी अच्छा होगा। बट मेरे पास पूरा वाइट कलर का एक ही बैग था तो मैंने वही यूज़ किया। तो चलिए यह देखिए, यहाँ पे मैंने एक वाइट बैग लिया है, उसको आप दोनों साइड से ओपन कर लीजिए। जैसे ही ओपन हो जाता है एक पूरा पोर्शन आपको मिल जाता है। साथ ही साथ जो भी कैरी करने के लिए हैंडल वाला पोर्शन रहता है वो भी आप निकाल देना। एक प्लेन कपड़े जैसा पोर्शन हमें मिल जाता है और ये बहुत सॉफ्ट आती है ये बैग्स, तो उसको काटना इतना डिफिकल्ट नहीं है। ये देखिए ऐसे उसको मैंने फोल्ड कर लिया है। ये जो मेजरमेंट है आप आपके हिसाब से लीजिए। एक स्टैंडर्ड मैंने यहाँ पे फाइव फाइव सेंटीमीटर्स का डिस्टेंस लेके यहाँ पे ये कट किया है। तो आप अगर आपको बड़े बड़े गार्लैंड्स का पेटल्स चाहिए तो आप उसका लेंथ जो है वो ज़रा बड़ा रखिए। अगर आपको छोटे पसंद है तो उस हिसाब से आप कर सकते हैं। बट ये जो है वो मैंने मेरे जो स्टैंडर्ड साइज़ या फिर जैसे लुक दिखेगा उसी साइज़ से मैंने किया है। फिर इसको ऐसे फोल्ड करते करते हमें बेसिकली हमें इसके स्ट्रिप्स काटने हैं जो कि सेम लेंथ के और सेम विड्थ के होने चाहिए। सेम विड्थ के अगर होते हैं तो उसका लुक अच्छा आएगा, कम ज़्यादा कहाँ पे भी नहीं होगा। इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिए। अगर हम एक एक मेजरमेंट लेके कट करेंगे तो उसको बहुत टाइम लग जाता है, तो इसलिए मैंने क्या किया, यहाँ पे देखिए फोल्ड किया है। और ये जो पिंस रहती है जो हम सिलाई में यूज़ करते हैं वो दोनों साइड में लगा लिया है। फिर मैं इसको अभी कटिंग करूँगी तो वो जो पोर्शन है वो हिलेगा भी नहीं और सारे जो भी मेरे पट्टियाँ कटेंगी वो सारी एक ही मेजरमेंट की होंगी। इसको देखिए दोनों साइड से ओपन करते हुए मैंने इसको कट कर लिया है। तो मुझे ऐसे अलग अलग स्ट्रिप्स मिलेंगे जो कि मुझे यूज़ करने हैं। यहाँ पे आप देखिए अलग अलग कलर्स भी ले सकते हैं, बट वाइट जो है वो काफ़ी अच्छा दिखता है। ये देखिए ऐसे स्ट्रिप्स बन जाते हैं जो ऑलमोस्ट सेम लेंथ के और सेम विड्थ के बनते हैं। तो इसी को हमें यूज़ करना है। ये बहुत सारे लगेंगे तो आप एक एक करके एक एक माला को कितना लगेगा उसके हिसाब से आप कट कर लीजिए और फिर स्टार्ट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने उलन का थ्रेड लिया है, आप कोई भी मोटा सा थ्रेड ले सकते हैं। इसको ऐसे राउंड राउंड करके अगर हम इसको गांठ लगा दे और तो ये हैंगिंग के लिए यूज हो जाता है, आपको एक्स्ट्रा कुछ लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐसे देखिए इसको ही हम फिर क्या करेंगे, एक पट्टी का एक पोर्शन लेके देखिए ऐसे इस तरीके से मैंने ऑलमोस्ट ये सारी पट्टियां जो है वो स्टिच कर ली है। तो ये देखिए एक ऐसी garland जैसे बन जाता है। फिर हमें इनको थोड़ा सा क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमा के ये जो है एक परफेक्ट लुक दे देती है। यहाँ पे मैं मेरा काम कंप्लीट कर दूंगी, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पूरा पट्टी जो है उसको ये कर लिया। देखो एक हाफ आप जो एक एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज बना बना के फिर ये ऐसे ही आप दूसरे पट्टी को भी करेंगे। इस तरीके से पूरा फिनिश करने के बाद आपकी एक garland बन जाती है। ये लेंथ ऑफ garland की माला की लेंथ जो है वो आप आपके हिसाब से तय करें। अगर आपको डोर hanggings बनानी है तो थोड़ा लंबा आपको लगेगा, बट अगर आप इन जनरल डेकोरेशन garland बनाती है तो उसका हाइट जो है वो कम रहेगा। इसके नीचे बस लोटस का बर्ड जो हम बनाने वाले हैं वो अटैच होगा, तो उसी हिसाब से आप इसका लेंथ जो उसे अकॉर्डिंग आप लेंथ लगा दीजिए। ये देखिए बहुत ही सुंदर ये बन के रेडी हो गया है और कुछ भी नहीं लगा। ये बैग जो है वो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। अभी लोटस बस ऐसे सारे garland मैंने बना लिए हैं। अभी बनाते हैं लोटस बर्ड। जो भी नीचे रेड वाला पोर्शन दिखता है उसके लिए हमें क्या लगने वाला है, उसके लिए भी मैंने रेड ऐसा ही कैरी बैग लिया है। और यहाँ पे देखिए ये जो न्यूज़पेपर है उसको ऐसे फोल्ड करके हमें एक इस शेप में, एक पेटल के शेप में या बर्ड के शेप में आपको ये पेपर जो है उसको रैप करना है। रैप करने के बाद यहाँ पे आप सेलो टेप भी लगा सकते हैं। बेटर अगर आप मास्किंग टेप लगाएंगे तो इससे ज़्यादा फिनिशिंग आती है रादर देन सेलो टेप। तो आप मास्किंग टेप का यूज़ करें अगर आपको करना है तो। मेरे पास नहीं था तो मैंने ये यूज़ किया। अभी ये देखियो ये जो बैग लेते हैं ये पोर्शन सबसे इम्पोर्टेंट है। ये देखो ये जो एक कॉर्नर आता है उसी को आप अच्छे से ये जो बर्ड है उसको टाइटली पैक करके और उसको अभी ऊपर से हम धागा धागे से बांध देंगे तो आपका ये लोटस बर्ड जो है वो बन जाएगा। और जब भी हम ये बांधेंगे तभी आपको इसका जो शेप है वो भी मेंटेन करना है।
वो बर्ड जैसा दिखना चाहिए। लोटस का बर्ड है, लोटस की कली है, कमल की कली है, ऐसा उसको दिखना चाहिए। तो ये प्रोसेस थोड़ा सा टाइम थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, बट हो जाता है। ये देखिए, होने के बाद मैंने इसका एक्स्ट्रा पार्ट कट कर लिया है और ये हमारा लोटस बर्ड बन गया है। ऐसे मैंने पांच बनाए बनाए हैं क्योंकि मुझे पांच का सेट बनाना था। ये देखिए, तो ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं, ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही बनाते बनाते पांच मेरे बन गए हैं। तो अभी इनको बस हमें क्या करना है, वाइट garland को अटैच करना है। ये बर्ड बनाते हुए देखिए एक मेरे से मिस्टेक हुई है, एक बर्ड मैंने उल्टा बनाया है। तो जब भी आप बर्ड बनाएंगे तो थोड़ा सा ध्यान रखिए और जो जो भी छोटा पोर्शन है वो नीचे आना चाहिए जब भी हम वो कॉर्नर को सेट करते हैं, उतना ध्यान रखिए। यहाँ पे देखिए ये माली मेरी आ, माला ये बन के रेडी हो गई। यहाँ पे आप इनको स्टेयरकेस डेकोरेशन में यूज कर सकते हैं, गणेश डेकोरेशन में यूज कर सकते हैं, दिवाली में तो होता ही है। तो इतने सारे यूजेस है और बहुत कम प्राइस, आप आप ही सोचो ऑलमोस्ट जीरो प्राइस में आपका ये garland बन गया है। अगर आप पूरा वाइट कैरी बैग लेके बनाते हैं तो ऑलमोस्ट मार्केट जैसा ही लुक आपको मिलता है। ये देखिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। सभी को दिवाली के डेकोरेशन की DIY की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेके आती हूँ। सीरीज़ में ये जो लोटस बर्ड garland वाली मेरी वीडियो है उसको आप सभी ने बहुत ज़्यादा लाइक किया, पसंद किया, उसके लिए मैं आप सभी का thank you करती हूँ। और उसी सीरीज़ में आप मैं, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ दूसरा garland का आइडियाज़। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Bzzy Bubbles में आप सभी का स्वागत है। फेस्टिवल DIY series में ये आज का सेवन्थ एपिसोड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सेवन DIYs already मैंने मेरे चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, तो आप ज़रूर से चेकआउट कीजिए। बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत ही कॉस्ट फ्रेंडली है, हम घर के मटेरियल से बना सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ garland का आइडिया। लास्ट वाला garland का आइडिया भी बहुत इजी था। आज मैं अलग तरीके से आपको ये माला बनाने का सिखा रही हूँ। इसके लिए भी मैंने यही जो नॉन ओवन कैरी बैग्स आते हैं उसका यूज़ किया है। इसकी जगह पे आप प्लास्टिक का कैरी बैग भी यूज़ कर सकते हैं या फिर वाइट कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। आई I mean mean, कपड़े का भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ये जो फैब्रिक के क्लोथ का जो भी कैरी बैग आता है उसको ओपन कर लिया है। और आज का भी आइडिया जो है वो बहुत ही इजी रहेगा। वीडियो थोड़ा लंबा है क्योंकि दो तीन अलग अलग पार्ट्स आपको बना के फिर ज्वाइन करना है, इसीलिए तो वीडियो को पूरा देखिए, स्किप ना कीजिए। काफ़ी इजी है और हमारे घर में जो अवेलेबल रहता है वही सामान से मैंने इसको बनाया है। तो यहाँ पे देखिए ये जो आपको कार्डबोर्ड का एक सीट दिख रहा है छोटा सा, वो मैंने पेटल के हिसाब से ओवल शेप में आप देखेंगे उसका शेप, उसी शेप में मैंने एक कट कर लिया है और वही रख के फिर हम ये जो पट्टियाँ कट किया है उसको एक फोल्ड मारेंगे। फोल्ड करने के बाद उसको रख के और हम ड्रॉ कर लेंगे। इससे क्या होगा कि पेटल का शेप आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ऐसे रख दिया मैंने और ऊपर से इस तरीके का भी कर सकते। एक आप मेजरमेंट के लिए मैंने वो कार्डबोर्ड का टुकड़ा लिया है। अगर आप डायरेक्टली भी कर सकते तो भी करें, कोई इश्यू नहीं है। रिक्वायरमेंट ये है कि आपके ये जो पेटल्स है उसका शेप जो है वो सेम आना चाहिए, उसका और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से ओवल शेप में मैंने ये जो मेरी आ, हमने फोल्ड किया हुआ था उसको मैं कट कर रही हूँ। आप देखिए, अच्छे से देखिए, क्योंकि ये ना फोल्ड बहुत बड़े हो जाते हैं तो उसको कट करना हमारे लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। इसलिए आप इसको ये देखिए, कॉर्नर अच्छे से राउंड करके आपको कट करना है। उसके बाद ये जो स्ट्रिप है हमारी, जो हमने पट्टियाँ काटी हैं, वो हमारी रेडी हो जाती है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। ये देखिए इस तरीके से बेसिकली आपको कट कर लेनी है। तो ये जो है सेम मैं रेड फैब्रिक के जो मेरी कैरी बैग है उसके साथ भी करूँगी। यहाँ पे भी मैंने उसको ओपन कर लिया है। और ये जो मेज़रमेंट है आप आपके हिसाब से लीजिए। अगर आपको छोटी छोटी मालाएं बनानी है तो आप छोटा छोटा पीस लेके फिर उसको शेप कट करें। अदरवाइज़ नॉर्मल शेप ये जो है दिख रहा है वो भी आप ले सकते हैं। इसका मेज़रमेंट नहीं है, बस मैंने एक कट किया कि मुझे किस साइज़ में चाहिए और जस्ट मैं वो रख के फिर उसको कट कर रही हूँ। ये ये जो मैं फोल्ड करके कट कर दी हूँ इसका इसके लिए क्योंकि बहुत सारा कट करना है तो हम एक एक स्ट्रिप करेंगे तो उसको टाइम लगता है, इसलिए मैं फोल्ड करके फिर एक ही टाइम पे हम सारे जो भी स्ट्रिप्स है उसको ये जो प्रोसेस है वो कर सकते हैं। इसीलिए फिर ये देखिए ऐसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है आपको। ये जो एक्स्ट्रा है वो निकाल देना है क्योंकि फिर वो आ, उसका साइज जो है वो सेम नहीं आता और फिर वो अलग दिखता है। इसीलिए आपको ये सारी चीज़ें कर लेनी है क्योंकि <clears throat> फिनिशिंग जब आती है कोई भी प्रोडक्ट को तो ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट देगी। ये देखिए, ये ऐसे भी आप कर सकते हैं, वो कार्डबोर्ड की भी आपको ज़रूरत नहीं है। ये दो तीन अलग अलग ट्रिक्स मैंने यहाँ पे दिखाए हैं आपको कि इस तरीके से आप कट कर सकते हैं इजीली और फिर ये आपकी माला बन जाती है। यहाँ पे देखिए थोड़ा मेरा ऊपर नीचे हो गया है तो एक छोटा एक बड़ा पेटल भी बन जाता है, तो उसे इतना कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये देखिए यहाँ पे मैंने लीफ पान के पत्ते जैसा एक शेप बना लिया है। हमें ऐसे आ, कितनी माला बनानी है उसके हिसाब से ये हमें ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पे मैं पांच मालाओं का सेट बना रही हूँ तो मैंने दस ऐसे कार्डबोर्ड जो है वो कट किए हुए हैं। एंड फिर ये देखो ये शेप को मैंने अच्छे से कट कर लिया। अभी इसके ऊपर मेरे पास ये कुछ ये बांधनी के पेपर्स थे, ये ऑनलाइन भी मिल जाते हैं या फिर शॉप में भी मिल जाते हैं। तो और कुछ पॉम पॉम लगेंगे, कुछ गोल्डन बीड्स लगेंगे जो कि बेसिक रिक्वायरमेंट है, और एक उलन का धागा जो हमें ये सारी चीज़ों को एक साथ ही करना। यहाँ पे अलग अलग शेप्स बने हुए, स्वस्तिक है, देन कलश है, तो मैंने उसी हिसाब से इनको कट करके फिर यहाँ पे चिपकाया है। देखो एक इसके दो दो कलर, अभी मेरे पास तीन ही कलर है, तो पिंक है, ब्लू है और एक ग्रीन है। तो मैंने दो पिंक के किए, दो ब्लू के किए और एक ग्रीन का किया है। इस तरीके से मैंने मेरा सेट कंप्लीट किया। ये देखो ये जो पेपर है उसको मैंने इस पे चिपका दिया है और अच्छे से चिपकाने के बाद उसको हम फिनिशिंग देंगे और दोनों पीस हमको ये रेडी कर लेने हैं। इसको थोड़ा टाइम लगता है, अगर आपके पास बच्चे हैं तो वो बहुत अच्छे से हेल्प करते हैं, तो आप उनको भी काम पे लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसके कॉर्नर्स हम काटेंगे तो ये काफ़ी अच्छे से हमारा जो फिनिशिंग है वो हो जाता है। यहाँ पे देखिए ऐसे साइड साइड से हमें एक्स्ट्रा सब निकाल के फिर उसको कट करके और फिर उसे हमें चिपकाना है। ये एक कॉर्नर, इसको थोड़ा टाइम सीरियसली लगता है। यहाँ पे आप फेविकॉल का यूज़ आराम से कर सकते हैं क्योंकि कार्डबोर्ड है और पेपर का यूज़ हम कर सकते हैं, तो कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखियो ये फैब्रिक, सॉरी ये जो पेपर है उसको मैंने अच्छे से चिपका दिया है। चिपकाने के बाद हमारे पास दो अलग-अलग पोर्शंस रेडी हो जाते हैं। ये देखिए ऐसे उसको थोड़ा सूखने देना है हमें और फिर जो एक्स्ट्रा का पेपर है उसको कट कर लेना है। ये जो ऊपर का पोर्शन है लीफ का, वो थोड़ा उसका फिनिशिंग आपको अच्छी करनी है, तो आपका जो ऊपर का शेप है वो बहुत ही सुंदर दिखता है। यहाँ पे देखो ये ऐसे एक्स्ट्रा का पेपर मैंने कट कर लिया है और ये हमारे दो पीसेस रेडी हो गए। ऐसे मैंने रिमेनिंग जो पीसेस है वो भी कर लिए हैं। अभी ये देखो ये पॉम पॉम लेके हम यहाँ पे लटकन बनाएंगे। लटकन के लिए आप पॉम पॉम घर पे भी बना सकते हैं या फिर ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑनलाइन परचेस किया हुआ है, तो पिंक के हिसाब से मैंने एक डार्क एक लाइट पिंक का कॉम्बिनेशन कराते हुए ये पॉम पॉम की दो लड़ियाँ बना ली है और फिर अलग-अलग बनाने के बाद हम इसको चिपकाएंगे। ऐसे दो इसके सारे मैंने बना लिए हैं लटकन। और अभी हम ये दो दो जो पोर्शन से हम इनको एक दूसरे के ऊपर लटकन बीच में लगाते हुए चिपकाएंगे। इसको थोड़ा टाइम लगता है, बट जब आपके लटकन बनेंगे तो वो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। और मैंने पहले भी बोला है कि ये DIY only DIY नहीं होता है, वो हमारी एक क्रिएटिविटी होती है, साथ ही साथ ये हमारी थेरेपी भी है। तो आप आपके DIY किस तरीके से बनाते हैं और किस माइंड ऑफ स्टेट से बनाते हैं तो वो हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हमारा माइंड भी फ्रेश हो जाता है, हमारा ब्रेन चलने लगता है और बहुत ही सुंदर सी एक ये DIY बन जाते हैं घर पे ही। ये देखो इस तरीके से मैंने ये नीचे का पोर्शन जो है उनको बना लिया है। ये जो पान का शेप है या फिर लीप का शेप है, ज़रूरी नहीं कि आप वही ले, आप स्क्वायर भी ले सकते हैं, आप ट्रायंगल ले सकते हैं, या फिर आप ये पान के पत्ते की जगह दूसरा कोई शेप लेके उससे भी ये लटकन जो है वो बना सकते हैं। बट ये सबसे इजी शेप मुझे लगा जिसका फिनिशिंग मैं काफ़ी आराम से कर सकती हूँ, तो इसलिए मैंने ये चूज़ किया। अभी हमने सारे जो नीचे के लगाने वाले हमारे लटकन हैं वो रेडी हो गए हैं और अभी इसके बाद हम इसको सिलाई करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने उलन का धागा ही लिया है क्योंकि वो थोड़ा स्ट्रांग रहता है और कलरफुल भी आते हैं, तो हम वैसे यूज़ कर सकते हैं। और इसको सिक्योर करते हुए फिर अभी हम गार्लैंड जो है वो स्टार्ट करेंगे। इसको अच्छे से सिक्योर कर लेना है। साथ ही साथ इसमें एक गोल्डन बीड भी मैंने डाला है, जिससे जो हम ये सिक्योर कर रहे हैं ये जो कलर दिखेगा वो नहीं दिखता और एक फिनिश्ड लुक आता है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये गोल्डन बीड डाल दिया। अभी हम गार्लैंड बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सेम लास्ट टाइम जैसे मैंने दिखाया था, सेम एक कॉर्नर्स में हम कॉर्नर से हम स्टार्ट करेंगे। सुई को जैसे हम सीलते हैं धागा उसी तरीके से करना है और ऐसे करते करते फिर हमारी गार्लैंड जो है वो बन जाती है। बहुत इजीली बनती है और फिनिशिंग भी बहुत सुंदर आती है। साथ ही साथ ये गार्लैंड बहुत महंगे आते हैं, तो उससे अच्छा आप घर पे बनाए ऐसे कैरी बैग जो होते हैं वो हमारे घर में आते ही रहते हैं, तो आप सीरियसली ये ट्राई कीजिए, बहुत सुंदर लुक देता है। और ये गार्लैंड जो है वो नॉन ओवन फैब्रिक से बनता है, तो अगर हम इसको धोते हैं या फिर हम इसको पोंछते हैं तो ख़राब नहीं होते। हम इसको, मैंने ये जो सारे कैरी बैग है उसको पहले क्लीन किया हुआ है, धोया है और उसके बाद इसको यूज़ किया हुआ है, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ। यहाँ पे ये देखिए मेरा ये वाइट वाला गार्लैंड बन गया। फिर उसको हम थोड़ा ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दाएं बाएं थोड़ा मोड़ेंगे तो ये फ्लावर जैसा ही इफेक्ट देता है। यहाँ पे देखो वो जो राउंड हमने कट किया वो तो वो पेटल जैसा शेप दिखता है। फिर रेड का मैंने रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन यहाँ पे मैं ट्राई कर रही हूँ, तो मैंने रेड और वाइट जो है वो उसी तरीके से फिर वाइट हो गया, फिर रेड का, और अभी फिर से मैं वाइट का जो है यूज़ करूँगी। तो मेरे ये दो कलर में गार्लैंड बन जाते हैं, बहुत ही सुंदर दिखते हैं और बहुत ही प्यारा इफेक्ट और बहुत ही प्यारा DIY बन जाता है। आप एक मार्केट प्राइस से बहुत कम प्राइस में आपके ये DIY बन जाता है, साथ ही साथ लुक भी बहुत प्यारा आता है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। आप जो पेपर है उसकी जगह आप कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि मैंने बांधने के पेपर यूज़ किए हैं वो नीचे के लिए तो आप भी यूज़ करें। आप आपके पास जो सामान है प्लेन पेपर भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरे गार्लैंड जो है वो बन के रेडी हो गए हैं, बहुत सुंदर गार्लैंड बने हैं। ऐसे मैंने पांच बनाए हैं।
देखिए बहुत सुंदर से बनते हैं, लुक भी बहुत सुंदर आता है। मैंने गणेश डेकोरेशन के जो भी वीडियोस है वहाँ पे ये यूज़ किया हुआ है। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। साथ ही साथ मेरे चैनल पे जो दूसरे DIY है वो भी आप ज़रूर से देखिए। अभी दिवाली आने वाली है तो सबको इसकी ज़रूरत है। आपके घर वालों के साथ, आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। हर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नए DIY के साथ। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you.